हेलो फ्रेंड्स, आज से हम शुरू करने वाले हैं geography के 500 क्वेश्चन के सीरीज। 500 क्वेश्चन की सीरीज का पार्ट वन है ये। सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट करेंगे जो आपके हर एक गवर्नमेंट एग्जाम के लिए रामबाण क्वेश्चन हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही शानदार जबरदस्त होगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, गोबी मरुस्थल किस देश में है? मंगोलिया व चीन में स्थित है गोबी मरुस्थल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी जल विद्युत परियोजना स्थित है उत्तराखंड में स्थित है और भागीरथी नदी पर बनाई गई है टिहरी जल विद्युत परियोजना। कावेरी नदी जल विवाद किन राज्यों के मध्य है? तमिलनाडु और कर्नाटक के मध्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिग बैंग सिद्धांत किसने दिया था? जॉर्ज लेमेतियर ने दिया था। जॉर्ज लेमेतियर ने बिग बैंग सिद्धांत को दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ा सोने का उत्पादक राज्य कौन सा है? कर्नाटक है दोस्तों। कर्नाटक में सोने के सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है कर्नाटक में। कोलेरू झील कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में स्थित है। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? नर्मदा नदी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन, भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? इंदिरा पॉइंट है। इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु है और ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा यूरेनियम का उत्पादन भारत के किस खान से होता है? जादूगोड़ा की खान से होता है, जो कि झारखंड में स्थित है। विश्व का सर्वाधिक शीत मरुस्थल कौन सा है? अंटार्कटिका है। अंटार्कटिका सबसे शीत मरुस्थल है विश्व का। अगला क्वेश्चन, भारतमाला परियोजना किससे संबंधित है? राष्ट्रीय राजमार्ग विकास कार्यक्रम से संबंधित है। पृथ्वी की आकाश गंगा यानी कि मिल्की वे के सबसे नज़दीक गैलेक्सी कौन सी है? एंड्रोमेडा गैलेक्सी है। वायुमंडलीय दाब किससे मापा जाता है? बैरोमीटर की हेल्प से वायुमंडलीय दाब को मापते हैं, बैरोमीटर की हेल्प से। ब्लू माउंटेन के नाम से किस पहाड़ी को जाना जाता है? नीलगिरी की पहाड़ी को ब्लू माउंटेन कहते हैं, नीलगिरी की पहाड़ी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक कहते हैं, एम एस स्वामीनाथन को। और विश्व में नॉर्मन बोरलाग को हरित क्रांति का जनक कहा जाता है विश्व में, और ये अमेरिका के रहने वाले थे। भारत का सबसे लंबा राजमार्ग कौन सा है? एन एच फोर्टी फोर भारत का सबसे लंबा राजमार्ग है एन एच फोर्टी फोर। लाल सागर को भूमध्य सागर से कौन जोड़ता है? स्वेज नहर है दोस्तों। स्वेज नहर जो लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। सबसे ज़्यादा कार्बन किस कोयले में पाया जाता है? एंथ्रेसाइट में सबसे ज़्यादा कार्बन पाया जाता है। एंथ्रेसाइट में कार्बन चौरानबे परसेंट पाया जाता है, लगभग चौरानवे परसेंट एंथ्रेसाइट में कार्बन पाया जाता है। कोरोमंडल तट किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। अगला क्वेश्चन, पूर्वोत्तर की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? लोकटक झील है, जो कि मणिपुर राज्य में स्थित है। पूर्वी घाट की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? महेंद्रगिरी है। महेंद्रगिरी पूर्वी घाट की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। ब्रह्मांड के अध्ययन को क्या कहा जाता है? कॉस्मोलॉजी कहते हैं, ब्रह्मांड विज्ञान कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी सूर्य से सबसे दूर कब होती है? जब अपसौर की घटना होती है, चार जुलाई को जब अपसौर की घटना होती है तब पृथ्वी सूर्य से सबसे ज़्यादा दूरी पर स्थित होते हैं। भारत का मानक समय ग्रीनविच के मानक समय से कितना आगे है? साढ़े पाँच घंटा आगे हैं। Next question, Similipal biosphere reserve कहाँ पर स्थित है? मयूरभंज जिला में स्थित है, जो कि ओडिशा में पड़ता है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत कौन सी है? भूपर्पटी है, क्रस्ट है। क्रस्ट पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना भारत के किन मेट्रो सिटी को जोड़ती है? दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई को आपस में जोड़ती हैं स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? कोची को कहते हैं दोस्तों, कोची को अरब सागर की रानी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के चमकते हुए भाग को क्या कहते हैं? फोटोस्फीयर कहते हैं। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप पर है? बैरन द्वीप पर है, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर स्थित है। नियाग्रा जलप्रपात कहाँ पर है? कनाडा व अमेरिका में स्थित है नियाग्रा जलप्रपात। भारत के कितने राज्यों की सीमा नेपाल के साथ लगती है? भारत के कुल पांच राज्य हैं जिनकी सीमा नेपाल के साथ लगती हैं, कुल पांच राज्य हैं। अंडमान और निकोबार आइलैंड की जनजाति कौन सी है? जारवा जनजाति है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर जारवा जनजाति निवास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांग्लादेश में बहने वाली जमुना नदी का भारत में क्या नाम है? ब्रह्मपुत्र नदी नाम है। तिब्बत से उत्तराखंड को कौन सा दर्रा जोड़ता है? मानाला, नीतिला या लिपुलेख दर्रा है जो उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। कश्मीरी हंगुल किस नेशनल पार्क में पाए जाते हैं? दाचीगाम नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। सबसे ज़्यादा राज्यों या यूटी से सीमा साझा करने वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश कुल आठ राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी नहर को पहले किस नाम से जाना जाता था? राजस्थान नहर के नाम से भी इंदिरा गांधी नहर को जानते हैं। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। भोटिया जनजाति किस राज्य से संबंधित है? उत्तराखंड राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से देश में एक से अधिक यानी कि सर्वाधिक टाइम जोन है? फ्रांस में है दोस्तों, फ्रांस में सर्वाधिक टाइम जोन है। देहिंग पटकाई नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? असम स्टेट में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी है दोस्तों, जलोढ़ मिट्टी भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग तेलंगाना से तमिलनाडु को जोड़ता है? एन एच फोर है, एन एच फोर है जो तेलंगाना को तमिलनाडु से जोड़ता है। अगला क्वेश्चन, समुद्र में समान गहराइयों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं? आइसोबात कहा जाता है। पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण कौन सा बल उत्पन्न होता है जिससे पवनें अपनी मूल दिशा में विक्षेपित हो जाती हैं? कार्यालिस बल उत्पन्न होता है।
यूरोप का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? रूस है दोस्तों, रूस सबसे बड़ा देश है। कौन सा भारतीय सबसे पहले अंटार्कटिका पहुंचा था? तो डॉक्टर सैयद जहूर कासिम थे, जो सबसे पहले अंटार्कटिका गए थे 9 जनवरी उन्नीस सौ बयासी को। सबसे पुरानी ऑयल फील्ड कौन सी है? डिगबोई है, जो कि 1901 में स्थापित की गई थी और ये असम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लुढ़कती पहाड़ियों का राज्य किसे कहा जाता है? मिजोरम को लुढ़कती पहाड़ियों का राज्य कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक बंदरगाह हैं? महाराष्ट्र में है दोस्तों, महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा बंदरगाह हैं। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी मात्रा पाई जाती है? 0.03 से 0.04% कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है एटमॉस्फेयर में। भारत में सबसे ज़्यादा बाघ किस राज्य में स्थित हैं? मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा बाघ हैं। काली मिट्टी सर्वाधिक किस राज्य में पाए जाते हैं? महाराष्ट्र में पाए जाते हैं और काली मिट्टी में गन्ना और कपास सबसे ज़्यादा मात्रा में होता है। मानसून को किस भाषा में मौसम कहते हैं? अरबी भाषा में कहा जाता है। सूर्य की सबसे बाहरी परत को क्या कहा जाता है? कोरोना कहते हैं। सूर्य की सबसे बाहरी परत को कोरोना कहा जाता है। कौन सा शहर हडसन नदी के किनारे स्थित है? न्यूयॉर्क है दोस्तों, न्यूयॉर्क है जो हडसन नदी के किनारे पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस झील का निर्माण उल्का पिंड के गिरने से हुआ था? लोनार झील है जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। लोनार झील का निर्माण हुआ था उल्का पिंड के गिरने से। अगला क्वेश्चन, आयतन के अनुसार विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अमेजन नदी है जो कि दक्षिण अमेरिका में स्थित है। सहारा मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। अंडमान व निकोबार में काटो और चलाओ कृषि को क्या कहते हैं? दीपा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्किम किस राज्य के साथ सीमा बनाता है? पश्चिम बंगाल के साथ अपनी सीमा बनाता है। सिक्किम पश्चिम बंगाल के साथ अपनी सीमा साझा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार के पौधे की जड़ पानी के भीतर पाई जाती हैं? मैंग्रोव वन की जड़ें पानी के भीतर पाई जाती हैं। स्वेज नहर किस देश में स्थित है? मिस्र में स्थित है और नील नदी भी मिस्र में स्थित है। तूतीकोरिन थर्मल पावर प्लांट कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना है, जिसे राजस्थान नहर परियोजना के नाम से भी जाना जाता है। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होती है? भूमध्य रेखा पर होती है और भूमध्य रेखा पर एक डिग्री देशांतर की दूरी कितनी होती है? 111.32 किलोमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया किस नदी के किनारे घना बसा है? मरे डार्लिंग नदी के किनारे बसा है ऑस्ट्रेलिया। एंडीज पर्वतमाला जो कि दक्षिण अमेरिका की सर्वोच्च पर्वत चोटी का नाम क्या है? एकांकागुआ है दोस्तों, एकांकागुआ, और ये दक्षिण अमेरिका के अर्जेंटीना में स्थित है। सुंदरबन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियां मिलकर सुंदरबन का डेल्टा बनाती हैं, जो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नदियों के चट्टानों के दरारों एवं परतों से कौन सा खनिज निकलता है? फास्फोरस खनिज निकलता है। चिनाब नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? बारालाचा दर्रे के निकट से है। अगला क्वेश्चन, किस दिन पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है? तीन जनवरी को होती है और इस घटना को कहते हैं उपसौर की घटना। जब पृथ्वी और सूर्य के बीच बीच में न्यूनतम दूरी होती है तो इस घटना को उपसौर की घटना कहते हैं, जो कि तीन जनवरी को होती है। ग्रीनलैंड की खोज किसने की थी? रॉबर्ट पियरी ने ग्रीनलैंड की खोज की थी। तुंगभद्रा तथा भीमा नदियां किसकी सहायक नदियां हैं? कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ पर स्थित है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? मणिपुर में स्थित है लोकटक झील, मणिपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी रेखा कौन सी है? भूमध्य रेखा सबसे बड़ी रेखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन को सिक्किम से कौन सा दर्रा जोड़ता है? नाथुला दर्रा है जो चीन को सिक्किम से जोड़ता है। हीराकुंड बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया था? महानदी पर किया गया था। राजाजी राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जलोढ़ मिट्टी की पुरानी मिट्टी को क्या कहा जाता है? बांगर कहते हैं। रात के समय दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र ग्रह है दोस्तों, जो रात के समय चमकीला दिखाई देता है, शुक्र ग्रह है। विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? बैकाल झील है, जो कि रूस में स्थित है। अगला क्वेश्चन, किस बंदरगाह का नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट रखा गया था? कांडला बंदरगाह है, जो कि गुजरात में स्थित है। कांडला बंदरगाह का नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट रखा गया था। अगला क्वेश्चन, ब्लैक हिल, ब्लू पर्वत और ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियां किस देश में स्थित हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रवांडा की राजधानी कहाँ है? किगाली है रवांडा की राजधानी। माओरी जनजाति का निवास स्थान कहाँ है? न्यूजीलैंड है। भारत का सबसे बड़ा हिमनद यानी कि ग्लेशियर कौन सा है? तो सियाचिन भारत का सबसे बड़ा हिमनद ग्लेशियर है। आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटीय भाग में कौन सी पहाड़ी है? महेंद्रगिरी की पहाड़ी है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनेमुदी है। अनेमुदी जिसकी ऊंचाई है दो हज़ार छः सौ छियानबे मीटर है। ये भारत भारत के दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनेमुदी। अगला क्वेश्चन, प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारत किस द्वीप का अंग था? जम्बू द्वीप का अंग था। अफ्रीका में आसवान बांध किस नदी पर स्थित है? नील नदी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल के दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश कौन सा है? कजाकिस्तान है। स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित नगरों के नाम क्या हैं? स्वेज तथा पोर्ट सईद हैं। स्वेज तथा पोर्ट सईद स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित नगरों के नाम हैं जो कि दक्षिण तथा उत्तर में स्थित हैं।
अगला क्वेश्चन, दक्षिण अमेरिका का द्वार किसे कहते हैं? वेनेजुएला को कहा जाता है। भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा निर्धारित की गई थी, रेडक्लिफ रेखा के द्वारा निर्धारित की गई थी भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा रेखा। धौली गंगा जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? उत्तराखंड राज्य में स्थित है। अगला question, land of rising sun के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? जापान जाना जाता है। जापान को उगते सूर्य की भूमि कहा जाता है। पृथ्वी के निकटतम दूरी पर कौन सा ग्रह है? शुक्र ग्रह है, वीनस ग्रह है। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? धनबाद में स्थित है। ओजोन परत स्थित है, समताप मंडल में स्थित है, स्ट्रेटोस्फीयर में स्थित है ओजोन परत। किशन गंगा किस नदी के सहायक नदी है? झेलम नदी की सहायक नदी है किशन गंगा। बुल्गारिया की राजधानी का क्या नाम है? सोफिया है दोस्तों, बुल्गारिया की राजधानी सोफिया है। संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी क्या है? आबू धाबी है। आबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? आंड्रेट है दोस्तों, आंड्रेट लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। अगला क्वेश्चन, कौन सी पर्वतमाला सह्याद्री के नाम से जानी जाती है? तो पश्चिमी घाट है दोस्तों, पश्चिमी घाट है जिसे सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है, भारत का रूर किसे कहा जाता है? छोटा नागपुर पठार को भारत का रूर कहते हैं, छोटा नागपुर पठार को। दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो पसंद है होगी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, हम इस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनाएंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।